साथियों, किसी भी लग्न की जन्म पत्रिका में यदि इस द्वितीय भाव और इस पंचम भाव, इन दोनों भावों के अधिपति एक साथ में या तो नीच राशि के हों या अस्त अवस्था में हो या 0, 1, 28, 29 जैसी अंतिम डिग्रियों के हो या फिर इन त्रिक भावों में जाकर के विराजमान हो जाए, ऐसी स्थिति को ज्योतिष की भाषा में हम वंशहीनता योग कहते हैं, क्योंकि पंचम भाव जहां से संतान का विचार किया जाता है और द्वितीय भाव यहां से कुटुंब का विचार किया जाता है, तो ना तो संतान होती है ऐसे व्यक्ति के, ना आगे उसके कुटुंब का निर्माण होता है। तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, इन दिनों हम संतान की चर्चा कर रहे हैं, संतान के विभिन्न योगों की हम चर्चा कर चुके हैं। अभी तक यदि आपने अपने लग्न से एपिसोड संबंधित जो है वो नहीं यदि देखा है किसी कारणवश, तो अपने लग्न का नाम और आचार्य चंद्रकांत यदि आप लिखेंगे, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हैं संतान योग आचार्य चंद्रकांत, तो यूट्यूब पर आपको वो लिस्ट जो है वो मिल जाएगी। साथियों, एक दुर्योग जिसको कि हम वंशहीनता योग कहते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। इस प्रकार की यदि कोई परेशानी आपके साथ भी है, ऐसा कोई डाउट यदि आपको भी है, तो आप अपनी जो जन्म लग्न पत्रिका है वो साथ में लेकर के बैठ सकते हैं। स्त्री पर पुरुष पर दोनों पर ये बातें समान रूप से लागू हैं। साथियों, जब भी संतान की बात आती है तो हम दृष्टिपात करते हैं इस पंचम भाव पर, क्योंकि यहां से हम संतान का विचार करते हैं। कुटुंब की, वंश की जब बात आती है तो हम इस द्वितीय भाव में विचार करते हैं, ये कुटुंब भाव भी इसको हम कहते हैं। तो समीकरण यह है कि यदि इन दोनों भावों के लॉर्ड एक साथ में या तो जन्म पत्रिका में त्रिक भावों में जाकर के बैठ जाएं, दोनों एक नहीं, ठीक है, या दोनों एक साथ में नीच राशि के हो जाएं, या दोनों अस्त अवस्था में हो, या दोनों ही 0, 1 या 28, 29 जैसी अंतिम डिग्रियों के हों। यदि दोनों एक साथ में इन इन स्थितियों में होते हैं तो चूंकि ये संतान भाव है तो ना तो संतान होती है, और जब संतान नहीं होगी तो आगे कुटुंब जो है उसका निर्माण होना भी लगभग लगभग असंभव ही हो जाता है। तो आइए साथियों, हम जानते हैं इस वंशहीनता योग को विभिन्न लग्न कुंडलियों में, और शुरुआत हम करेंगे इसकी मेष लग्न की जन्म पत्रिका से। <clears throat> तो साथियों ये रही मेष लग्न की जन्म पत्रिका। अब यदि इस मेष लग्न की जन्म पत्रिका में पंचमेश की हम बात करें तो वो सूर्य देव बनते हैं और द्वितीयेश की बात करें तो वो शुक्रदेव बनते हैं। अब यदि इस अवस्था में, क्योंकि सूर्य कहीं अस्त तो होंगे नहीं, वो अस्त कभी होते ही नहीं है, लेकिन सूर्य यदि इस छठे भाव में विराजमान है या इस आठवें भाव में विराजमान है या इस द्वादश भाव में विराजमान है और साथ ही शुक्रदेव भी यहां पर या यहां पर इन तीनों में से कहीं पर भी विराजमान है, तो ऐसी स्थिति में आप देखिए, ये समझ करके चलिए कि ये वंशहीनता योग का यहां पर निर्माण कहीं ना कहीं इनके हो चुका है। दोनों ही पंचमेश और द्वितीयेश छठे, आठवें या बारहवें में से यहां पर निर्मित हो गए हैं। फिर आप देखिए डिग्रियां इनकी कि यदि शून्य डिग्री, एक डिग्री या अट्ठाईस उनतीस जैसी अंतिम डिग्रियों के हैं तब भी ये आपको उसी प्रकार का रिजल्ट जो है वो प्रदान अवश्य ही कर देते हैं। साथियों बात करेंगे अब हम वृषभ लग्न की। वृषभ लग्न की आप जन्म पत्रिका देख पा रहे हैं तो पंचमेश और द्वितीयेश दोनों ही इस जन्म पत्रिका में बुध देव ही बनते हैं। तो बुध देव यदि इस छठे भाव में विराजमान हो जाएं या इस आठवें भाव में विराजमान हो जाएं या इस द्वादश भाव में विराजमान हो जाए तो ऐसी स्थिति में भी ये व्यक्ति को निसंतानता योग जो है उसका निर्माण करके अवश्य ही रहती है। बात साथियों आगे बढ़ते हैं, हम मिथुन लग्न की करेंगे और मिथुन लग्न में यहाँ पर पंचमेश बन रहे हैं शुक्रदेव और चंद्रमा जो है वो द्वितीयेश बन रहे हैं कुटुंब भाव के लॉर्ड। तो ऐसी स्थिति में यदि शुक्रदेव इस छठे भाव में विराजमान हो जाएं या इस आठवें भाव में विराजमान हो जाएं या इस द्वादश भाव में विराजमान हो जाए, लेकिन यहां पर एक विपरीत राजयोग की स्थिति इनको बचा सकती है संतानहीन होने से। यदि इस स्थिति के साथ ही, क्योंकि शुक्रदेव द्वादश भाव के लॉर्ड भी हैं, तो त्रिक भाव के लॉर्ड होकर यदि स्वयं त्रिक भाव में विराजमान होता है तो वो संतानहीनता योग यहां पर नहीं देंगे। अगर बुध देव की स्थिति जरा सी भी ठीक है तो विपरीत राजयोग का लाभ इनको मिल जाएगा। साथियों आगे बढ़ेंगे और कर्क लग्न की हम यहां पर चर्चा करते हैं। साथियों इस कर्क लग्न की जन्म पत्रिका में मंगल बनते हैं पंचमेश और सूर्य जो है वो बनते हैं द्वितीयेश। तो सूर्य मंगल की युति या सूर्य मंगल में से कोई एक भी यदि छठे, आठवें, बारहवें भाव में विराजमान होता है तो यहां पर स्पष्ट रूप से इनको संतानहीनता योग का सामना करना पड़ेगा। सभी लग्नों की हम चर्चा कर रहे हैं, इसी क्रम में अब <clears throat> पांच नंबर से शुरू होने वाले इस सिंह लग्न की चर्चा कर लेते हैं। गुरुदेव स्वयं जो है वो इस जन्म पत्रिका में पंचम भाव के लॉर्ड बनते हैं। तो गुरु यदि इस छठे भाव में विराजमान हो जाए या इस आठवें भाव में विराजमान हो जाए या फिर इस द्वादश भाव में विराजमान हो जाए, और साथ ही बुध देव जो कि द्वितीयेश है, यदि वो यहाँ विराजमान हो जाते हैं साथ में या त्रिक भावों में से कहीं पर भी, तो वो इनको संतानहीनता योग और वंशहीनता योग दोनों ही प्रदान कर देते हैं। लेकिन यदि सूर्यदेव की स्थिति ठीक है तो गुरु और सूर्य के कारण यहाँ पर विपरीत राजयोग की स्थिति निर्मित हो जाएगी, तब फिर आपको घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं रहेगी। साथियों, ये रही कन्या लग्न की जन्म पत्रिका और शनिदेव जो है वो संतान के कारक बनते हैं इस जन्म पत्रिका में। लेकिन यदि शनिदेव इस अष्टम भाव में या द्वादश भाव में विराजमान है और साथ ही जो शुक्रदेव हैं वो छठे भाव या आठवें भाव या फिर द्वादश भाव में विराजमान है, तो ऐसी स्थिति में भी इनको वंशहीनता का सामना अवश्य करना पड़ता है। आइए साथियों, आगे बढ़ते हुए हम तुला लग्न की चर्चा करते हैं और तुला लग्न में भी शनि जो है वो ही संतान के कारक बनते हैं। और शनिदेव यदि इस छठे भाव में विराजमान हो जाएं या इस आठवें भाव में विराजमान हो जाएं या इस द्वादश भाव में विराजमान हो जाएं, और साथ ही जो मंगल देव है वो भी यदि, क्योंकि वो कुटुंब के कारक है, यदि इन स्थितियों में विराजमान हो जाते हैं तो इनको भी वंशहीनता जैसे योग का सामना करना पड़ सकता है, जो कि कोई भी करना नहीं चाहेगा। साथियों, बात करेंगे हम आगे बढ़ते हुए वृश्चिक लग्न की। वृश्चिक लग्न की जन्म पत्रिका में गुरुदेव जो है वो ही पंचमेश बनते हैं, संतान के वो नैसर्गिक कारक है। लेकिन यदि वो इस छठे भाव में विराजमान हो जाए या इस आठवें भाव में या इस द्वादश भाव में विराजमान हो जाए, तो ऐसी स्थिति में, क्योंकि द्वितीयेश भी वही है और पंचमेश भी वही है और गुरु की दशा अंतरदशा यदि इनको चल रही है, तो फिर संतान तो आप भूल ही जाइए, भले ही वो पंचमेश क्यों ना हो। साथियों, बात करते हैं स्वयं गुरुदेव के लग्न की, अर्थात धनु लग्न की। यदि धनु लग्न की इस जन्म पत्रिका में मंगल और शनि, इन दोनों की स्थितियां, क्योंकि मंगल पंचम भाव के लॉर्ड हैं और शनिदेव इस द्वितीय भाव के लॉर्ड हैं, तो मंगल और शनि यदि इन छठे, आठवें या बारहवें भावों में विराजमान होते हैं तो देखा गया है कि वो व्यक्ति जो है वो संतानहीनता से पीड़ित अवश्य रहता है।
साथियों आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे मकर लग्न की। और मकर लग्न की जन्म पत्रिका में शुक्र और शनि, इन दोनों की स्थिति महत्वपूर्ण है। शुक्र और शनि यदि इस छठे भाव में या इस आठवें भाव में या इस द्वादश भाव में यदि विराजमान है तो वो संतानहीनता जैसी स्थितियां इनको अवश्य देते हैं। बात करते हैं साथियों कुंभ लग्न की। कुंभ लग्न की जन्म पत्रिका में बुध और गुरुदेव ये पंचमेश और द्वितीयेश बनते हैं। तो बुध और गुरु यदि इन छठे, आठवें या बारहवें भावों में विराजमान है तो ऐसी स्थिति में भी इनको निसंतानता योग का जो सामना है वो अवश्य ही करना पड़ता है। और अब अंत में हम बात कर रहे हैं इस मीन लग्न की। ये भी स्वयं गुरुदेव का ही लग्न है, लेकिन मंगल और चंद्रमा, क्योंकि चंद्रमा पंचमेश है, मंगल द्वितीयेश है। मंगल और चंद्रमा यदि इन स्थितियों में विराजमान होते हैं छठे, आठवें या बारहवें भाव में, तो ऐसी स्थिति में भी इनको जो संतान है उससे वंचित रहना पड़ता है और संतानहीनता या वंशहीनता जिसको हम कहें उसका सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ता है। अब समस्या ये है, समाधान क्या है? ऐसी स्थिति में चाहिए कि द्वितीयेश और पंचमेश दोनों इनकी शांति अवश्य कराई जाए और जो अभी महादशा चल रही है उस महादशा मंत्र का भी जाप आपको नियमित रूप से करना चाहिए।
जीवन में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं, जैसे कि शादी में देरी होना, पति पत्नी में मनमुटाव या तलाक तक की नौबत आ जाना, संतान का प्राप्त न हो पाना, नौकरी या धन प्राप्ति में बाधा आना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में किसी न किसी प्रकार की बाधा आना, तो आज ही अपनी जन्म पत्रिका का संपूर्ण विश्लेषण करवाएं और पाएं समस्या से सदैव के लिए मुक्ति।
तो आइए साथियों बढ़ते हैं आज के हमारे कमेंट के चरण की तरफ। और पहला ही कमेंट जो है वो अर्चना सिंह जी का है और आपने जय श्री कृष्णा लिख भेजा है, तो अर्चना जी आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से। और अगला कमेंट विशाल चौहान जी का है, हर हर महादेव आपने लिख भेजा है, विशाल जी आपको भी आशीर्वाद हृदय की असीम गहराइयों से। अगला कमेंट मिस अंशु मलिक, आपने लिखा है sir I am a girl, मेरी कुंडली में सेवंथ हाउस में शनि कुंभ राशि में है, प्लीज बताएं क्या इससे भी शादी में प्रॉब्लम आएगी, प्लीज बताएं, मैं बहुत टेंशन में हूं। शनिदेव स्वयं अपनी राशि कुंभ में है, सप्तम भाव में, वो अपने घर का बिगाड़ा बिल्कुल भी नहीं करने वाले। हाँ, अगर आप बिना कुंडली मिलाए, बिना खानदान देखे, सिर्फ गुण मिलान करके विवाह संपन्न कर लेते हैं तो हो सकता है कि कुछ गड़बड़ अवश्य हो जाए। तो साथियों आज के लिए केवल इतना ही, और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।